Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था working as a security engineer, एक ब्लॉग टाइप का था। उसमें मैंने बताया था कि इन ऑफिस काम कैसे होता है। मतलब मैं अभी हैदराबाद में हूँ तो सुबह से लेकर रात तक मैं क्या करता हूँ, लाइक cybersecurity का कितना काम होता है, वो पूरा मैंने डिटेल में बताया था। तो उस वीडियो में मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए, जितना मैंने दिखाया था उसके ऊपर कि मैं सुबह 12 बजे से रात 10 बजे तक ऑफिस में रहता हूँ। तो काफ़ी लोगों को ये लगा कि इतना काम होता है, 10 घंटे कितना स्ट्रेसफुल काम है, और उसके बाद आपको अपने लिए बचा ही क्या 10 घंटे के बाद। तो यहाँ तो Work Life Balance ही नहीं है, इससे अच्छा कोई और फील्ड ज्वाइन कर लेते, बस हाइप है यहाँ पे। इससे पहले कि आप कोई प्रीमेच्योर जजमेंट्स दें, मैं चाहता हूँ कि आप ये वीडियो पूरा देख लो, क्योंकि मैं इसमें डिटेल में बताने वाला हूँ मेरी Work Life Balance के बारे में और काफ़ी सारे उन लोगों के बारे में जिनसे मैंने बात की है जो cybersecurity में काम कर रहे हैं, एक अच्छी पोजीशन में है, उनके भी रिव्यूज़ बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंश और आप देख रहे हैं bitten tech यूट्यूब चैनल। तो आइए शुरू करते हैं। तो मुझे ऑलमोस्ट दो महीने हो चुके हैं इन ऑफिस काम करते हुए, तो मैं इन दो महीनों का जो रिव्यू है ऑनेस्टली वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको याद होगा तो मैंने एक ऐसी ही वीडियो बनाई थी अपने घर पे, life as a security engineer, जिसमें मैं फुली रिमोट काम कर रहा था घर से। तो आप उस वीडियो को और जो मेरी अभी वर्किंग वाली वीडियो है उसमें दोनों में कंपेयर कर सकते हो कि क्या चेंजेस आते हैं लाइफस्टाइल में। देखो, अगर आपका जॉब किसी ऐसी जगह लगता है जो आपके घर से बहुत दूर है, जो कि मोस्ट केसेस में होगा ही, क्योंकि इंडिया में बहुत अच्छी जॉब्स बहुत कुछ जगहों पे मिलती है, लाइक हैदराबाद, बैंगलोर, पुणे, मुंबई, ऐसी जगह ही हैं। तो किसी न किसी पॉइंट ऑफ टाइम में किसी न किसी दिन आपको उस जगह जाना पड़ेगा जहां आपका जॉब लगा है। अब कोविड के बाद चीज़ें चेंज हो गई हैं, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, बट पॉइंट ये है कि आपको रिलोकेट करना पड़ता है उस जगह पर। तो जो फ्रेशर्स हैं उनको तो अकेले ही रहना पड़ता है पीजीज में या फ्लैट्स में, और वहाँ जाकर आपके फ्रेंड्स बनते हैं, तो आप इवेंचुअली पीजीज से फ्लैट में शिफ्ट होते हो। तो स्टार्टिंग में आपको प्रॉब्लम तो होनी ही है, क्योंकि आपको अपना सारा काम खुद करना है जो आपको घर पे मिलता था, लाइक साफ सफाई, कपड़े धोना, सामान लाना, बर्तन धोना, और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ा काम है खाना बनाना। हालांकि आजकल के पीजीज बहुत सारे ऐसे हो गए हैं जो आपको ये सारे काम करके देते हैं, लेकिन पैसा भी उतना ही लेते हैं। और अब मेरी बात करें तो मैं सुबह उठता हूँ, फिर उसके बाद रेडी होकर ब्रेकफास्ट करके मैं डायरेक्ट ऑफिस चला जाता हूँ। अब जो मैं काम घर पे करता था वो मैं यहाँ पर भी कर रहा हूँ, लाइक सुबह उठ के पाँच मिनट मेडिटेशन करना, पानी पीना, और फिर डेली के जो स्टेप्स है पाँच हज़ार वो मेरे यहाँ भी हो जाते हैं। अब मेरा टाइम ऑफिस में कैसे बीतता है वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ बारह बजे जाता हूँ मैं, तो बारह से दो तो मैं काम करता हूँ। उसके बाद दो बजे लंच ब्रेक होता है, तो हम दो से तीन लंच करते हैं। मतलब लंच तो तीस मिनट में हो जाता है, लेकिन उसके बाद घूमना फिरना होता है, उसके बाद चलना होता है, लाइक गार्डन्स में चलता हूँ मैं। अब इसके बाद फिर काम चालू होता है, फिर शाम पाँच बजे तक, फिर उसके बाद स्नैक्स टाइम होता है लाइक बीस तीस मिनट का, उसके बाद से फिर काम चालू होगा रात नौ बजे तक, उसके बाद नौ से दस डिनर का टाइम है, फिर दस बजे तक घर वापस। अब ये जो पूरा काम वाला टाइम है, इसमें मैं सिर्फ कंपनी का काम नहीं करता हूँ ऑनेस्टली। आई होप ये वीडियो मेरा मैनेजर ना देखे, लेकिन जो काम है वो मेरा पूरा काम, लाइक मेरे पास और भी चीज़ें हैं करने को, और जॉब के अलावा मुझे यूट्यूब भी देखना पड़ता है। तो एक्चुअली जो इस वीडियो की स्क्रिप्ट है ना, वो ऑफिस आवर्स में ही बनी है, ठीक है। और उसके अलावा भी काफ़ी काम होते हैं यूट्यूब के जो मैं ऑफिस टाइम में ही कर लेता हूँ, लाइक थंबनेल बनाना, स्क्रिप्ट बनाना, कम्युनिटी पोस्ट बनाना, कमेंट्स पढ़ना, रिप्लाई देना, और सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहना पड़ता है, लाइक इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप। लोगों की क्वेरीज आती है, उनको टाइम देना पड़ता है, रिप्लाई करना पड़ता है इश्यूज़ का, ईमेल्स पढ़ना पड़ता है, उनका रिप्लाई देना होता है, कुछ स्पॉन्सर्स मतलब ब्रांड्स के कॉल आते हैं, उनको भी रिसीव करना होता है। और जिन लोगों ने मेरा ethical hacking का कोर्स लिया है, उनकी भी क्वेरीज आती हैं, उनके भी डाउट्स आते हैं, तो वो सब भी मैं क्लियर करता हूँ। इन सब के अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है एक दिन में मेरे लिए, वो है लर्निंग, नॉलेज एक्वायर करना, जो कि मैं लकी हूँ कि मेरे वर्क का ही एक बहुत बड़ा पार्ट है। तो मेरा टोटल टाइम में से 30 से 40% टाइम लर्निंग में जाता है टोटली। जिनको नहीं पता, मैं पेन 200 या OSCP की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो मैंने सारे वीडियोस देख लिए हैं, नोट्स बना लिए हैं, अभी मैं लैब सॉल्व कर रहा हूँ, तो करीब डेली एक या दो लैब सॉल्व कर लेता हूँ। और मुझे मेरे मैनेजर्स ही एंकरेज करते हैं ये करने को, क्योंकि I am one of the top performers in training area. तो ये मेरे जॉब का काम है भी और नहीं भी, एक तीर दो निशाने। लाइक मैं जब घर पे होता तो भी करता, और जब जॉब नहीं थी मैं तो भी कर ही रहा था ना। इनके अलावा लोगों से इंटरेक्ट करना, नेटवर्क बनाना एक बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है। लाइक मुझे ये इन ऑफिस काम करने का one of the best advantages लगता है कि आप लोगों से इंटरेक्ट करते हो, उनके काम के बारे में जानते हो कि वो काम कैसे करते हैं, क्या करते हैं। लाइक हमारे आसपास काफ़ी सारी और टीम्स बैठती हैं, लाइक कंप्लायंस टीम है, फॉरेंसिक्स है, इंसिडेंट रिस्पॉन्स है, कुछ टाइम में रेड टीम भी आ जाएगी। तो उनसे जानना जो आपसे बड़ी पोजीशन में है कि कैसे काम होता है, उनसे क्या टूल्स यूज़ करते हैं, क्या मेथोडोलॉजी है उनकी, और मतलब जो आपके ऊपर हैं, बहुत इंसाइटफुल टॉक्स होती हैं, और आप उनको अपना काम बताओ, आप कैसे करते हो, कोलैबोरेट करो, और एक्सपीरियंस से काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है ना। और इस सब के बाद अगर कुछ टाइम बच जाता है तो मैं बुक्स पढ़ लेता हूँ उस टाइम में। लाइक ये पहले से कम हो गई है आदत, लेकिन फिर भी धीरे धीरे करके मैं कर ही रहा हूँ, फ्री टाइम जब भी मिलता है तब। तो इसको आप ऐसा मत देखो कि मैं 10 घंटे ऑफिस में बिताता हूँ तो मैं 10 घंटा काम ही कर रहा हूँ। इसको आप ऐसा देखो कि मुझे 10 घंटे ऑफिस का एनवायरनमेंट मिल रहा है खुद पे काम करने के लिए, जिसमें मैं ऑफिस का काम भी कर रहा हूँ और खुद का काम भी कर रहा हूँ। तो जो मैं घर में भी कर रहा था, मैं यहाँ भी वही कर रहा हूँ। और इस बात से मैं डिनाई नहीं कर रहा कि टाइम कम हो जाता है, मेरा भी हुआ है, काम बढ़ जाते हैं ऑब्वियसली, और रात को घर आने के बाद ज़्यादा कुछ करने का टाइम नहीं होता है। लाइक मैं घर वालों से बात कर लेता हूँ, उसके बाद अगर कोई सिंपल लैब हुआ तो वो सॉल्व हो जाएगा, वरना तो बस ऐसे ही आप रात को आओ सो जाओ। तो मैं 12 बजे तक सो जाता हूँ और सुबह 8-9 बजे तक उठ जाता हूँ, तो प्रॉपर नींद स्लीप भी हो जाती है। तो अगर मैं वीकेंड्स की बात करूँ तो हमारा Saturday and Sunday day off होता है दोनों दिन, तो आप दोनों दिन चिल कर सकते हो, काम नहीं करना होता है दोनों दिन।
तो अब यहाँ पे मेरा तो सैटरडे पूरा वीडियो में चला जाता है यूट्यूब के लिए, लाइक शूट एंड एडिट, पूरा दिन उसमें चला जाता है। उसके बाद संडे की सुबह को मैं अपलोड करता हूँ, तो seventy percent, seventy to eighty percent मेरा संडे खाली होता है। उस टाइम में मैं एंजॉय कर लेता हूँ। अब उस टाइम में मैं कहीं घूमने चला जाऊँगा फ्रेंड्स के साथ, या कहीं मैं शॉपिंग पे चला जाऊँगा, कहीं मैं कोई मूवी देख लूँगा या कोई बुक पढ़ लूँगा, ये मेरे ऊपर है। हाँ, अगर मुझे कभी कुछ ज़्यादा ही इंजॉय करने का मन हुआ तो उस वीक वीडियो नहीं आएगी, ठीक है। तो समझ जाना कि I am having the time of my life. और ये मैंने अपना बताया, लाइक सबका अलग-अलग हो सकता है, वो कंपनी पे डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी कितनी सपोर्टिव है, एक्चुअली आपका मैनेजर कितना सपोर्टिव है आपके काम में, आपको कितनी रिफ्रेशमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, खुद पे काम करने के लिए कितनी चीज़ें आपको मिल रही हैं और खुद कितना काम कर रहे हो आप। लाइक पर्सनली मैं टाइम को ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ मनी से, क्योंकि आप टाइम से पैसे बना सकते हो लेकिन पैसे से टाइम नहीं खरीद सकते। ऑन एन एवरेज अगर मैं बात करूं cybersecurity में जितना मैंने देखा है कि कोई फिक्स्ड आवर्स नहीं होते काम के। लाइक कभी-कभी कुछ ज़्यादा ही काम हो जाता है। फॉर एग्जांपल कोई ज़ीरो डे आया तो पूरी की पूरी इन्फोसेक टीम आपकी लग जाएगी उसके पीछे, पोटेंशियल एक्सप्लॉयटेशंस ढूंढने में, इशू ट्रैकिंग में और पैच डिप्लॉय करने में। तो हो सकता है कि रात रात भर बैठ कर भी काम करना पड़े। ऐसा नहीं है कि आपने कल ज्वाइन किया और आपको आज रात भर बैठा दिया, ऐसा नहीं है। फ्रेशर्स को ज़्यादा मतलब टेंशन नहीं होती है, जो सीनियर इंजीनियर्स हैं, मैनेजर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, उनका काम होता है। लेकिन फिर भी आपकी भी कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसमें। आप, आपको खुद लगता है कि हाँ है तो हमको करना पड़ेगा। और वैसे भी क्रिटिकल इश्यूज कभी भी आ सकते हैं ना, दिन हो चाहे रात हो, फर्क नहीं पड़ता। और हमारा जो काम है वो बहुत ही अर्जेंसी वाला काम है, बहुत क्रिटिकल काम है, टाइम सेंसिटिव काम है। मतलब अभी अगर इश्यू आया तो अभी उस पर रिएक्ट करना है। और कभी-कभी बर्डन भी हो जाता है कि अभी ये काम आपको आज ही करना है और आपका अभी तक फिफ्टी परसेंट भी नहीं हुआ है और ऊपर से प्रेशर आता है, तो वो सब मतलब पूछते हैं कि स्टेटस क्या है, इन सबसे आपको फ़र्क पड़ता है। और सबसे डिफिकल्ट काम पता है क्या है? नॉन सिक्योरिटी वालों को समझाना कि सिक्योरिटी क्या होती है। फॉर एग्जाम्पल डेवलपर्स, पहले तो उनको समझ में नहीं आएगा क्या है, उसके बाद एक को समझ आएगा तो उनके मैनेजर को नहीं आएगा। तो हमको पता है कि इस इशू का रिस्क क्या है, लेकिन जिसको फिक्स करना है वही लोग नहीं समझते। और इस केस में ये बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, बहुत स्ट्रेसफुल हो जाती है सिचुएशन जब आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप उनके साथ काम करो जो जिनको एबीसी नहीं पता इसके बारे में। और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि कोई काम ही ना हो आपको, बहुत कम काम हो, लाइक कोई इशू नहीं आया है, कोई पेंटेस्ट नहीं मिला है, सिर्फ आपको लर्निंग करनी है, तो बस लीन बैक हो जाओ, कॉफ़ी पीते पीते इंटरनेट पे रिसर्च करो और बस रिलैक्स करो। तो मोर और लेस रियलिटी ये है कि इनकंसिस्टेंसी तो होती है इस वर्क में, बट आपका Work Life Balance आप पे डिपेंड करता है कि आप उसे कैसे डिफाइन करते हो। लाइक मुझे अगर ऑफिस में दस घंटे बैठकर भी बर्डन नहीं लग रहा है तो मेरा Work Life Balance अच्छा है। किसी को छः घंटे काम करने के बाद भी बर्डन लगेगा तो it's totally up to you, वो आपका नज़रिया है। अगर आपको अपना काम अच्छा लग रहा है तो दस घंटे क्या बारह घंटे भी कम पड़ेंगे आपको।
और मैं अपना काम एंजॉय कर रहा, लर्निंग एंजॉय कर रहा, नई अपॉर्चुनिटीज एंजॉय कर रहा, कोलैबोरेशंस एंजॉय कर रहा, लोगों से मिलना एंजॉय कर रहा, इंडिपेंडेंट रहना एंजॉय कर रहा, पॉजिटिव रहना एंजॉय कर रहा। तो प्रोडक्टिविटी और एंजॉयमेंट में बैलेंस बनाकर रखना ही Work Life Balance होता है, जो कि मोस्टली आप पे डिपेंड करता है, उसके बाद आपके जॉब पे, इनडायरेक्टली कंपनी पे और प्रोफाइल पर भी डिपेंड करता है। लाइक कि अगर आप ऑफेंसिव साइड हो तो आपको रिस्क की टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है, अगर आप डिफेंसिव साइड हो तो आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो मेरा तो दोनों मिक्स है, तो मुझे सब कुछ सीखने को मिल रहा है। तो पहले आप सारे फील्ड्स को एक्सप्लोर करो और जानो कि आपके लिए कौन सी प्रोफाइल सही है। जो आपको अच्छा लगे आप वही प्रोफाइल चूज करो। अच्छा जॉब देखो, रिसर्च करो, ट्राई करो, अप्लाई करो और बस ब्रेक्स लो यार। छोटे छोटे ब्रेक्स ना बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये मैंने अपनी बर्नआउट वाली वीडियो में भी बताया था। और कितना ही एक काम करोगे, लाइक एक ही चीज़ में डूबे रहोगे ना, तो आपका दिमाग रुक जाएगा। उसको अलग अलग चीज़ों में इन्वॉल्व करो। लाइक आपके ऑफिस में गेम्स हैं तो गेम्स खेलो, क्रिकेट, बैडमिंटन, टेबल टेनिस, या कैफेटेरिया चले जाओ, बाहर निकलो, घूमो, इधर उधर की बातें करो कलीग्स के साथ। मतलब इस सबसे ना आपका टेंशन रिलीज होता है, माइंड फ्रेश होता है। फिर से मैं वही बोलूँगा कि अगर आप पैशनेट हो और आपको उतना रिटर्न में भी मिल रहा है जितना आप इन्वेस्ट कर रहे हो आपके अकॉर्डिंग, तो आपको इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और at the end of the day ये आप पे निर्भर करता है कि आप अपना टाइम कैसे मैनेज कर रहे हो इन सब के बीच में। लाइक कोई बारह घंटे काम करके भी चिल लाइफ जी रहा है, किसी को सिर्फ छः घंटे काम करने के बाद भी टाइम नहीं निकल पा रहा है खुद के लिए। और मतलब ये सब तभी आएगा जब आप ट्रैक करोगे कि आप दिन भर में कर क्या रहे हो। पहले देखो कि आपका कितना टाइम किस में जा रहा है, अपनी एक्टिविटीज ट्रैक करो दिन भर की और अकाउंटेबल रहो बस, तो सब क्लियर हो जाएगा। तो बस यही था इस वीडियो में। I hope आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि क्या Work Life Balance होता है, क्या चिल लाइफ होती है। जो जॉब कर रहे हैं cybersecurity में, मैंने उनकी बात करी है, ठीक है। फ्रीलांसिंग वालों की नहीं कर रहा हूँ मैं, बग बाउंटी हंटर्स की बात मैंने नहीं की है, ठीक है, कंफ्यूज मत करना। तो बस अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें और आगे वीडियोस ऐसे आते रहेंगी cybersecurity, ethical hacking realities पे मैं बनाता हूँ, गाइडेंस देता हूँ, आपको सिखाता हूँ इन सब के बारे में, ethical hacking में क्या काम है, रियलिटी में मैं काम कर रहा हूँ खुद तो मुझे पता है। तो बस सब्सक्राइब कर देना और ऐसी वीडियोस के लिए बस देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।